Hey all right and welcome to all. Now आज है 21 जून, UPSC मेंस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। एथिक्स क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं और कुछ आ, दो केस स्टडी हम पढ़ चुके हैं। एथिक्स में आपके जीएस फोर का टॉपिक है और कुछ क्वेश्चन आपके थ्योरी बेस्ड आते हैं और कुछ क्वेश्चन आते हैं केस स्टडी बेस्ड। तो अभी हम आपका कौन सा पार्ट इंप्रूव कर रहे हैं, केस स्टडी। क्वेश्चन मैं आपको बाद में बताऊंगा, सबसे पहले देख लेते हैं कितने सारे लोगों ने आंसर राइटिंग कर रहे हैं। ये पूरा आप तो यही चाहते हो कि मेरा पूरा डेटा ही ख़त्म हो जाए, है ना। ये देखो तो बहुत बढ़िया है और सभी लोग लगातार केस स्टडी अपनी एथिक्स की मजबूत कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है। चलिए मैं सबसे पहले आपको क्वेश्चन बताता हूँ। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, शॉर्ट में बताता हूँ। क्वेश्चन क्या है कि आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिपार्टमेंट में काम कर रहे हो, आपके एक सीनियर हैं, राइट। आप उनको बहुत ज़्यादा जो है मानते हो बॉस को, बॉस अच्छे भी हैं, काइंड भी हैं आपके लिए और आप उनसे बहुत कुछ सीख भी रहे हो, ठीक है। आपके बॉस बहुत इंटेलिजेंट है, वेल इन्फॉर्म्ड पर्सन है और आप उनकी नॉलेज धीरे धीरे सीख भी रहे हो अपने डिपार्टमेंट में रह के। और आपके बॉस को ऐसा नहीं कि आपके डिपार्टमेंट के बारे में जानकारी है, बहुत सारे डिपार्टमेंट के बारे में आपको जानकारी है, ठीक हो गया। तो एक तरह से आप अपने बॉस को बहुत ज़्यादा मानते हो अपने डिपार्टमेंट में। नाउ अब इसके चलते हुए क्या होता है कि बॉस भी आप पे डिपेंड हो जाते हैं, आप भी और अच्छे आ, काम भी कर रहे हैं डिपार्टमेंट में। एक दिन बॉस आपको अपने घर बुला लेते हैं। तो जब आप बॉस कहते हैं कि यार मैं थोड़ा सा बीमार हूँ और मेरे घर आ जाओ आप, और ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि रैंडम क्वेश्चन है, ये 2016 के UPSC मेंस में पूछा गया है और मैं सबसे पहले वही तैयारी करवाता हूँ जो ऑलरेडी UPSC दे चुका है, ठीक है। मैं परफेक्ट एक राइट डायरेक्शन में आपको क्वेश्चन देता हूँ ताकि आप जेन्युइन जो क्वेश्चन UPSC देती है उस पर आपसे पूछा जाए, राइट, ठीक है। आप बॉस के घर जाते हो, जैसे ही एंटर करते हो बॉस के घर में आपको एक विमेन की रोने की आवाज़ आती है। तो उसमें तो आप कॉल जो बॉस है बॉस से पूछते हो तो बॉस का जो आंसर उतना सेटिस्फाइंग नहीं होता। अगले दिन आपको पता चल जाता है, जब आप थोड़ी सी इंक्वायरी करते हो तो आपको पता चलता है कि जो बॉस हैं आपके लिए अच्छे हैं, आपके डिपार्टमेंट के लिए अच्छे हैं, बट घर में अपनी वाइफ के लिए, जो उनकी वाइफ है वेल एजुकेटेड नहीं है, इलिटरेट है, उतना ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, राइट। और he also beats up his wife, अपने जो वाइफ को वो मारते हैं। His wife is not well educated, simple women है अपने हस्बैंड के कंपैरिजन में। तो आपको पता है आपके बॉस एक नाइस पर्सन है ऑफिस में, बट डोमेस्टिक वायलेंस में घर में वो डोमेस्टिक घरेलू हिंसा कर रहे हैं।
अब एज पर क्वेश्चन, जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहाँ पर हमें ए बी सी दिया होता है ना, तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है क्वेश्चन को आंसर करना। तो देखो, मैंने हमेशा बताया है कि ऐसे क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन में क्या है, पूरी स्टोरी बता दोगे आप। पूरी स्टोरी क्या बताओगे, ये केस है एक डोमेस्टिक वायलेंस का और आपके बॉस करते हैं, ठीक है, और आप अपने बेसिस पर पूरी स्टोरी यही बताओगे कि आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, आपके जो बॉस हैं, आप बॉस को एस्पायर करते हैं, राइट, और आपके जो बॉस हैं वो इंडल्ज हैं डोमेस्टिक वायलेंस में। तो इंट्रोडक्शन मैंने पहले भी बताया है, जिसने पहली बार देख रहा है ये वीडियो वो पहली बार सबसे पहले केस स्टडी वन देख लो। आई थिंक सोलह जून की है या कितने डेट की है मुझे नहीं पता, बट केस स्टडी वन आप देख लो, पार्ट वन देख लो, उस पर पूरा एक्सप्लेन किया है फॉर्मेट, ठीक है। फिर उसके बाद बॉडी पार्ट से ही, बॉडी पार्ट में एक चीज़ आप स्टेक होल्डर लिख सकते हो। फिर उसके बाद डायरेक्टली जब unlimited number of N number of case study आप कर लेते हो तो आपको समझ में आने जा, लग जाता है कि किस क्वेश्चन में कैसे आंसर करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना होता है, इंट्रोडक्शन देना होता है। फिर बॉडी पार्ट में एक स्टेक होल्डर वाला पॉइंट लिख सकते हो कि कौन कौन से स्टेक होल्डर इसमें इंक्लूड हैं, आप हैं, आपके बॉस हैं, बॉस की वाइफ है, आपके सीनियर्स हैं, ये सब स्टेक होल्डर इंक्लूडेड हैं, राइट। फिर बस जैसा जैसा क्वेश्चन ने पूछा है, ए ए ऐसी सिचुएशन है जहां पर आप चीज़ों को इग्नोर कर देते हो और because it is their personal matter, तो इसी के रिस्पेक्ट में बात करनी है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि analyse each option with its consequences. तो पहला इन्होंने क्वेश्चन ने खुद दिया है कि अगर आप सिचुएशन को इग्नोर करते हो तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। सिंपल सी बात है यार, अगर आप सिचुएशन इग्नोर करोगे कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे कि ये मॉरली और एथिकली दोनों गलत हो जाएंगे, इवन लीगली भी गलत होगा, सिचुएशन ज्यों की त्यों रहेगी, डोमेस्टिक वायलेंस आपके बॉस करते रहेंगे। तो ये इसके कंक्लूजन में क्या लिखोगे, ये मॉरली, एथिकली और लीगली गलत हो जाएगा। ये वाला आंसर हो गया फिर आपका। Repost the case to appropriate authority, मतलब इस केस को आप किसको बताना चाहोगे, ठीक है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। मे बी आप अपने सीनियर्स को बताओगे तो आपके लिए काम में दिक्कत हो जाएगी, सबसे पहले तो ये कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। आप एक अच्छे से समझाओगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस लिखने हैं। थर्ड, हमारी इनोवेटिव अप्रोच क्या होगी। मैं तो सबसे पहले अगर एज ए पर्सन मैं बॉस को समझाऊंगा, यार बॉस और मेरे अच्छे रिलेशन है तो मैं बॉस का बिहेवियरल चेंज कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है। दूसरा मेरा ये भी होगा कि जो बॉस की वाइफ है उनको डोमेस्टिक वायलेंस 2005 के बारे में बताऊं, ठीक है। आई थिंक मैं आपका मॉडल आंसर पूरा बता चुका हूं, मॉडल आंसर मैं दे भी चुका हूं, ये देखो ए बी सी पूरा। अब थोड़ा सा उसके बाद हम अपने जो यूज़र्स हैं उनकी एनालिसिस करेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं फिर भी टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ पर डेली के बेसिस पर जो क्वेश्चन है वो हम शेयर कर देते हैं, उसके साथ साथ जो हमारे पेड यूज़र हैं जो अपनी आंसर राइटिंग करते हैं वो भी मैं आपको फ्री में यहाँ पर शेयर करवा देता हूँ, ठीक है। बट आप चाहते हैं अपनी UPSC की जर्नी पी आर पब्लिकेशन के साथ स्टार्ट करना तो आप हमारा yearly प्लान ले सकते हैं। एक साल तक The Hindu के notes, Monday to Friday answer writing, N C E R T six to twelfth notes, phone guidance आपको मिलेगी फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। और आप अगर तीनों प्लान लेना चाहते हैं जिसमें N C E R T test series include है, UPSC CSAT course included है, नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप अवेल कर पाएंगे। और ये लाइफ टाइम कोर्स है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। चलिए एक बार मैं मॉडल आंसर को जल्दी जल्दी बता देता हूँ, फिर एनालिसिस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप देखो इंट्रोडक्शन में आप बताओगे कि अबव सिचुएशन डोमेस्टिक वायलेंस से रिगार्डिंग है और आप एक असिस्टेंट ऑफिसर हो और मेरे पास कौन-कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था। तो, इंट्रोडक्शन लिखने के बाद यहाँ पर स्टेक होल्डर लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद जैसा जैसा क्वेश्चन बोल रहा है वो, पहला ये है कि आप इग्नोर करते हो सिचुएशन, तो अगर आप इग्नोर करते हो सिचुएशन तो क्या होगा, सिचुएशन सेम रहेगी, डोमेस्टिक वायलेंस ज्यों का त्यों रहेगा, तो ये मॉरली, एथिकली और लीगली गलत रहेगा, ठीक है। Doing nothing would not be ethically and morally right. Further as a government officer अगर आपको पता है लॉ वायलेट हो रहा है तो ये लीगली भी गलत है, तो ए क्वेश्चन का आंसर आपने दे दिया, ठीक है। इस तरह से आप आंसर दोगे। नाउ सेकंड है report the case to appropriate authority. अगर आप अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को रिपोर्ट करते हो तो तब क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। If I do so my boss may come to know about my involvement, और एज ए जूनियर मेरे काम पे दिक्कत आ सकती है। सबसे पहला, अगर अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को पता चल गया आप, आपके बॉस को तो आपके काम पे दिक्कत आएगी। दूसरी ओर अगर आप इन्फॉर्म करते हो अथॉरिटीज़ को इस सिचुएशन के बारे में तो जो वाइफ उनकी सफ़र कर रही हैं वो भी कम हो सकती है, राइट। अकाउंटेबल रहेंगे तो ये लीगली, मॉरली और एथिकली दोनों ही सही होंगे। बी ऑप्शन भी सही हो गया। फिर तीसरा आप क्या करोगे, अपनी जो बॉस की वाइफ है उनको अप्रोच करोगे, उनको डोमेस्टिक वायलेंस 2005 के बारे में बताओगे क्योंकि उनको उतनी ज़्यादा शिक्षित नहीं है। दूसरा, उसी समय में मैं अपने बॉस के साथ जो सीनियर हैं उनके साथ मिलकर उनका भी माइंड जो है बिहेवियरल चेंज लाने की कोशिश करूँगा। बस यही सिंपल सा आंसर खत्म हो गया। जब भी ए बी सी आता है तो बहुत सिंपल हो जाता है, ठीक है। तो आई थिंक मैं आपको क्वेश्चन भी बता चुका हूँ, आंसर भी, ओके। चलिए, सबसे पहला केशव भट्ट जी ने लिखा है, केशव गुप्ता जी ने लिखा है इनके बारे में। सबसे पहले तो आप क्या कीजिए कि एक ही पेन का यूज़ कीजिए, ओके। आपने है duty of a public official toward society equally important to the professional affair between the towards. नहीं, ये आपको ऐसे इंट्रोडक्शन शुरू नहीं करना। मैंने इंट्रोडक्शन केशव गुप्ता जी सबसे पहले जो पहली पार्ट है वो देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने बताया कि इंट्रोडक्शन में क्या लिखना चाहिए। इंट्रोडक्शन में स्टोरी लिखनी है कि क्या पर्टिकुलर पूरी क्वेश्चन की स्टोरी क्या है, एग्जामिनर को बतानी है स्टोरी, तो ये गलत इंट्रोडक्शन हो जाएगा। ethics केस स्टडी के लिए सबसे पहले स्टोरी लिखो आप। स्टोरी क्या होगी कि डोमेस्टिक पूरी सिचुएशन एक्सप्लेन करो, ठीक है। मैं यहाँ पर बार बार नहीं बताऊंगा, आपको पार्ट वन देखना पड़ेगा, ठीक है। जस्ट इग्नोर थिंकिंग, ये बार बार आपको अपने आंसर में ये रिपीट नहीं करना, ये तो क्वेश्चन दिया है, सिर्फ ए लिखो डायरेक्टली जो लिखना है, ठीक है।
Uh, to promote crime happen by not trying to stop any report the case to appropriate authority. This appears to be, uh, but it is not, uh, not free uh, complication. The wife being a simple and may deny to allegation due to the fear and society of husband. When it comes to the notice of my, then I report the case. और ज़्यादा और, अ, हालांकि आपने बहुत अच्छा लिखने का ट्राई किया है अपनी लैंग्वेज में, थोड़ा सा और ज़्यादा इम्प्रूव होगा, ठीक है, डे बाय डे ये इम्प्रूव होगा, राइट। मैं आपको मॉडल आंसर बता चुका हूँ किस तरह से आप लिखेंगे करके, राइट। अप्रोच क्या होनी चाहिए, trying to convince him for counselling session, psychiatrist. देखिए इतना ये मेंटल प्रॉब्लम नहीं है जनरली, ठीक है, पर ये अवेयरनेस की कमी है, ठीक है। तो इतना हमें एक एक्सट्रीम भी नहीं करना चाहिए, हमें उनका बिहेवियरल चेंज करना है बस, ठीक है। काउंसलर के पास देख सकते हैं, साइकेट्रिस्ट थोड़ा सा और ज़्यादा वो हो जाएगा, ठीक है, और एक्सट्रीम भी हमें पॉइंट नहीं लिखने हैं, ठीक है। बाकी आपने पॉइंट अपने मन से बनाने की कोशिश की, ये सही है, पर एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होना चाहिए। इंट्रोडक्शन आपका गलत है, इंट्रोडक्शन आपको सही करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी कॉपी, हालांकि मॉडल आंसर तो मैं बता चुका हूँ, इन्होंने ठीक है क्वेश्चन लिखा है पूरा। तो चलिए इन्होंने देखो इंट्रोडक्शन इनका देखते हैं क्या लिखा है इन्होंने। मैं एक सरकारी कार्यालय में नई नियुक्ति पर साथ शामिल एक युवा, मैं तो ईमानदार है तथा मेरे बॉस कार्यालय में एक अच्छे इंसान है। यद्यपि उनके घर पर जाने पर मैंने पाया कि वह घरेलू हिंसा में लिप्त हैं। ये देखिए प्रॉपर पूरी बता दी इन्होंने स्टोरी। मुझे अब ये क्वेश्चन पढ़ने की क्या ज़रूरत पड़ेगी क्या? नहीं, ये देखो ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली बता दिया इन्होंने। इंट्रोडक्शन ऐसे ही स्टार्ट होता है, ओके। थोड़ा सा ये घरेलू हिंसा वाला और ज़्यादा अंडरलाइन करोगे तो और मज़ा आएगा, ठीक है। स्टेक होल्डर, जैसा मैंने कहा था स्टेक होल्डर इंक्लूड करो। स्टेक होल्डर आपने किया है महिला क्षेत्र के एनजीओ, स्वयं मैं, उपयुक्त बॉस की पत्नी और बॉस, बहुत बढ़िया। आपने विकल्पों का परिणामों के साथ विश्लेषण ए, बी और सी करके बताया है। इस बारे में सोचने पर ध्यान न दें, ठीक है। सकारात्मक, इस स्थिति में अपने निजी व्यवसायिकों के हित को सुरक्षित रख सकती हूँ तथा प्रगति सुनिश्चित होगी। नकारात्मक परिणाम यह है यथाशीघ्र प्रोत्साहन देगा तथा अन्याय के लिए विरुद्ध मूक प्रदर्शन अपने आप में अन्याय है, ठीक है। और ज़्यादा इसको देखिए ज्योति मेहता और ज़्यादा कैसे इंप्रूव कर सकते हो, जब केस स्टडी वाली आती है ना तो तीन पॉइंट हमेशा याद रखो, उन्हीं के अराउंड आपको ज्यों के त्यों घुमाने हैं। हम तो डेली के बेसिस पर करेंगे, बट एक्चुअल में जब जी एस फोर के आप क्वेश्चन दोगे आपको चार पांच केस स्टडी मिलेंगी, तो हर केस स्टडी में यही ध्यान रखना तीन वर्ड्स का, क्या वो एथिकली सही है, क्या मॉरली सही है, क्या लीगली सही है, हर चीज़ में ये लिखना भी है, ठीक है।
ओके, याला बाकी आपने बहुत अच्छा लिखा है कि यह सकारात्मक परिणाम इसके क्या होंगे, नकारात्मक परिणाम क्या होंगे। ओके, मामले में उपयुक्त प्रधि प्राधिकारी, यह एक उपयुक्त विकल्प तथा इसमें बॉस की पत्नी को पर्याप्त विधिक सहायता मिलेगी। सकारात्मक यही है, बॉस को अपने कृत्य के लिए उत्तरदायी ठहराया जा सकेगा। बॉस को शिकायत करने के बाद सहभागिता पता चल जाएगा कि मेरी निजी हित में। बहुत अच्छा आंसर और बहुत अच्छे से आपने रिप्रेजेंट किया है कि हर एक के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब यही है कि यार पॉजिटिव क्या निकलेगा, नेगेटिव। बहुत सारे जो बच्चे हैं आप इनकी कॉपी से सीख सकते हैं कि पर्टिकुलर किस तरह से और ज़्यादा आप अच्छे लिख सकते हो, ठीक है। तीसरा पॉइंट देखो, सबसे पहले मैं घरेलू हिंसा के 2005 को बताऊंगी, ठीक है, और उसके बाद घरेलू हिंसा के साथ ही एक पारिवारिक मामला, अंत में स्वयं पहले करते हुए मध्यस्थता डेस्क वार्ता द्वारा, और इन तत्कालिक उपयोगों के बाद भी यदि बॉस का रवैया अपनी पत्नी के प्रति हिंसात्मक रहता है तो गोपनीय शिकायत द्वारा इस मामले में बहुत बढ़िया। और एनजीओ के साथ महिला ये करूँगा और कंक्लूजन आपने लिखा है। देखिए हिंदी माध्यम के लिए इस कॉपी से सीख सकते हैं कि पर्टिकुलर एक आंसर को जब भी कॉन्सिक्वेंसेज वाली चीज़ें आती हैं ना तो उसमें पॉजिटिव नेगेटिव कैसे ढूंढ सकते हैं, राइट। चलिए चलिए एक और इंग्लिश मीडियम की करते हैं। We as a nation aspire to become the super power of the world, but even today many social evils are prevalent to India, patriarchy, violence with women according to नहीं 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 आ, Renu आ, Renu Nautiyal ji, ethics case study में जनरल स्टडीज़ पेपर की तरह G S one, G S two, G S three की तरह कभी आंसर लिखना ही नहीं है। डाटा चाहिए नहीं, डाटा मांग ही नहीं रहा आपसे कोई, ठीक है। तो ये आपका इंट्रोडक्शन बिल्कुल पूरा गलत हो जाता है। मैं हमेशा बोलता हूँ ना, इंट्रोडक्शन या तो कभी सही होता है या कम सही होता है, पर ये ना ज़्यादा सही है ना कम सही है, पूरा गलत है ये। क्यों है? आपने शायद पहली हमारी वीडियो और दूसरी हमारी वीडियो नहीं देखी है केस स्टडी की, मे बी तब आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि जब आप देखोगे तो तब आपको समझ में आ जाएगा कि इंट्रोडक्शन क्या है। ज्योति मेहता की कॉपी देखो, ठीक है, उन्होंने पूरी एक्सप्लेन कर रही है स्टोरी, ठीक है। तो ये वाला इंट्रोडक्शन आपका गलत हो जाएगा। बाकी बॉडी पार्ट से सही है, stakeholder, young employee, department director, director wife और हायर ऑफिशियल्स, ठीक है। Ethical dilemma involve in case. और दूसरा एक और चीज़ है एथिकल डायलमा, ठीक है, आपने इंक्लूड किया है, ये भी एक सही आंसर है, इसको भी इंक्लूड कर सकते हो। बट जब भी एबीसी वाला डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ दिया जाए ना, एबीसी, तो आप इस पॉइंट को जो है एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। आप डायरेक्ट ए वाला आंसर लिख सकते हो कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, ठीक है। और आपको बार बार ये नहीं लिखना है कि analysis of given option and their consequences, directly A लिखो और आंसर लिखो। Just ignore thinking about it because their personal matter lead to positive और as well as negative consequences. आपको ये चीज़ें नहीं लिखनी है कि ये पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी होंगे, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस, डायरेक्टली आप अपना पॉइंट लिखो, ठीक है।
इससे पहले मॉडल आंसर बता चुका हूँ। Okay, job secure, relation with boss not get impacted, negative concept, domestic violence against women would continue. Okay, just for the sake of my job I can not let this happen any more. As a government officer it's my legal और moral duty to raise the violence, ठीक है, वॉइस अगेंस्ट द क्राइम, ठीक है। बाकी अच्छा लिखा है आपने। Report the case to appropriate, positive और नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस लिखे हैं, in innovative approach towards situation, ठीक है। ये मैंने पॉइंट अच्छे लिखे हैं आपने, ठीक है, बट इंट्रोडक्शन आपका गलत है। ज्योति मॉय का पढ़ लेते हैं। In the given case I am a young as a aspiring employee in the government working as assistant to director of department. My boss is well behaved and intelligent person, but one day I came to know that physically abused his wife. हाँ, ये देखिए इन्होंने इंट्रोडक्शन अच्छा शुरू किया है, ठीक है, पर आप इसको और कम स्टोरी बेस्ड बनाओ कि बट एक दिन ऐसा हुआ, ये नहीं, directly my boss indulge in domestic violence case, ठीक है, बस इतना लिखो। ओके, आप इंट्रोडक्शन ऐसा थोड़ा सा कम करना कि जो पूरी कहानी के बेसिस पर मत लिखो, ट्राई ये करना कि आप एक वर्किंग ऑफिसर हैं और आपकी जो सीनियर ऑफिसर हैं दे इन्वॉल्व और they indulge in the domestic violence, बस इतना सिंपल सा लिखो। इंट्रोडक्शन और ज़्यादा शॉर्ट हो सकता है आपका, ठीक है। Dilemma in front of me आपने ठीक है लिखा है। Stake holder in the case, try ये करना जब भी डायरेक्टली पूछा जाए ए बी सी पॉइंट में तो डायलेमा थोड़ा सा एलिमिनेट कर सकते हो, स्टेक होल्डर लिखना, फिर directly A B C case को ये आपको ये इतना ज़्यादा खींचना नहीं है, ठीक है। ये लॉ अगेंस्ट डोमेस्टिक वायलेंस ये आप तीसरे पार्ट में इंक्लूड करो जहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। Ignoring the situation could be an option for me in order to, नहीं, यहाँ पर देखिए एक आपके पास ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अगर आप सिचुएशन को इग्नोर करते हो तो क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, ठीक है। तो डायरेक्टली जब आप सिचुएशन इग्नोर कर रहे हो तो उससे क्या होगा ये आपको बताना है, ठीक है। बाकी आपने लास्टली अप्रोचिंग ये अपना अच्छा लिखा है आपने आंसर, ठीक है। माई कोर्स ऑफ एक्शन आपके क्या होंगे, डायरेक्टर वाइफ को अवेयर करवाना, ठीक है, ये पॉइंट तो मैंने भी आपको बताए हैं, राइट। बाकी अच्छा लिखा है। इंट्रोडक्शन और ज़्यादा शॉर्ट करो, ओके। देखिए हिंदी माध्यम में इनका भी आंसर सही रहता है। नीतीश, नीतीश ने अभी ट्वेल्थ पास किया है सिर्फ, ठीक है, और ये आई थिंक 2024 में अपना आंसर लिखने वाले हैं, मेंस यूपीएससी देंगे, ठीक है। अभी से देखो ट्वेल्थ पास करते हुए इनकी अच्छी आंसर राइटिंग है। देखो उपरोक्त मामले में युवा महत्वाकांक्षी एवं ईमानदार अनिवार्य तथा मेरे बॉस की छवि होशियार और सज्जन व्यक्ति है और रोज घर जाना होता तो पता चलता है कि वह अपनी पत्नी के साथ शारीरिक साथ शारीरिक हिंसा में इसको शारीरिक हिंसा के बढ़िए अच्छा घरेलू हिंसा भी इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। घरेलू हिंसा और अच्छा इसमें शब्द होगा जो कि क्वेश्चन में दिया गया है। आप क्वेश्चन के हटकर वर्ड चेंज मत करना, बाकी घरेलू हिंसा इसको चेंज करो, ठीक है। देखो आपने पूरा बताया है ये, बहुत बढ़िया, आपका आंसर भी बहुत अच्छा है। हिंदी माध्यम के बच्चे इनसे भी सीख सकते हैं, प्रॉपर बहुत अच्छा है, परिणाम सकारात्मक नकारात्मक, ठीक है। बहुत बढ़िया आंसर लिखा है और टू द पॉइंट लिखा है। बी, मामले को उपयुक्त दोबारा ये सकारात्मक बॉस के ऊपर कार्रवाई होगी, पत्नी हिंसा में मुक्त हो सकती है, समाज की महिलाओं को सकारात्मक संदेश, बहुत बढ़िया। नकारात्मक वही है, बॉस के साथ बनेगी नहीं आपकी, मुझ पर मानहानि का दावा हो सकता है, बहुत बढ़िया। अभिनव दृष्टिकोण, घटना के पीछे कारणों में सच्चाई की जांच, ठीक है, बहुत अच्छा पॉइंट, आपने भी बहुत अच्छा लिखा है, ठीक है। गैर सरकारी इसमें सब चीज़ें और घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, ठीक है, 2005 भी लिखे हैं यहाँ पर, ओके। बाकी आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, बहुत बढ़िया, ओके। चलिए अब जांच कर लेते हैं निकिता गुप्ता की। The above situation representative women suffer from domestic violence by national. देखिए ये डाटा यार, ये डेटा वगैरह कम डालो ना, ये डेटा डालना ही नहीं है आप लोगों को, स्टोरी बतानी है। यहाँ पर G S one, G S two, G S three के बारे में छोड़ दो, ठीक है। तो ये आपको इंट्रोडक्शन इम्प्रूव करना है, फिर स्टेक होल्डर डालना है, ये इंक्लूड है। आप एथिकल डायलमा इसमें इंक्लूड नहीं भी करोगे चलेगा, ठीक है। और स्टेक होल्डर थोड़ा सा ऐसा बनाओ इस टाइप से केस, जो कि इतना बड़े में ना लगे, छोटा लगे, ठीक है, ओके। फिर आपने पॉइंट दिए हैं, their personal matter, measure to rectify the situation, violence, if I didn't take any action I can have my job secure, ठीक है। आप इन क्वेश्चनों को पॉजिटिव और नेगेटिव के बेसिस पर लिख सकते हो। मैंने आपको बहुत सारे लोगों के आंसर भी बताए हैं, ओके। चलिए मैंने सबसे पहले मॉडल आंसर भी दे दिया, बहुत सारे लोगों की कॉपी भी एनालाइज कर ली। एक लास्ट कॉपी एनालाइज करते हैं। Given situation shows domestic violence, नहीं, गलत निर्मित, ठीक है। इंट्रोडक्शन में तो ऐसा लिखना ही नहीं है बिल्कुल। इंट्रोडक्शन में मैंने यार एथिक्स में आपको बताया ना, केस स्टडी में आप सिचुएशन बताओ, इंट्रोडक्शन में स्टोरी बताओ पूरे, आपको ये डेटा वगैरह तो डालना ही नहीं है। मतलब जनरल स्टडीज़ पेपर वन टू थ्री की चीज़ें लिखनी ही नहीं है। आप G S one two three नहीं लिख रहे हो, आप केस स्टडी बता रहे हो। बाकी स्टेक होल्डर ये नीचे की सब चीज़ें ठीक हैं, बट इंट्रोडक्शन सही करो आप अपना, ओके। चलिए एक लास्ट कॉपी एनालाइज करते हैं उपासना वैद्य की, ठीक है। In above I am working assistant in the director department in the government is very kind very intelligent, इतना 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 इतना। उपासना सबसे पहले ये देखो, जैसा मैंने बोला था, जैसे पूरे क्वेश्चन में स्टोरी बेस्ड है, पर स्टोरी बेस्ड मत बनाओ इसको, ठीक है। इसको डायरेक्टली बोलो कि मैं काम करती हूँ गवर्नमेंट ऑफिसर में, मतलब एक ऑफिसर हैं गवर्नमेंट, उनके बॉस ऑफिस में अच्छा बिहेव करते हैं, बट वो दे आर दे इन्वॉल्व और they indulge in the domestic violence. सिर्फ चार पांच लाइन का होना चाहिए। आपने पूरी स्टोरी लिखी है तो इंट्रोडक्शन थोड़ा सा कम करो। स्टेक होल्डर लिखे हैं, इसको और अच्छे से सजा सकते हो, ठीक है। आ, ये डायलमा कम कर सकते हो, ठीक है, अभी लिखने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ए बी सी को डायरेक्टली एक्सप्लेन करो, ठीक है। जैसे ए है कि आप सिचुएशन इग्नोर करते हो, if I will ignore this situation it will remain the same and domestic violence against the wife would would continue. बहुत बढ़िया। Being aware factors should I turn eye to the, ठीक है। Doing nothing would not be ethically, हाँ वही एथिकली मॉरली ये सब गलत हो जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेज भी आपने लिखे हैं, provide legal support to the women, और नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज भी लिखे हैं कि आप फिर काम में दिक्कत आएंगी, इनोवेटिव अप्रोच, ठीक है। बाकी सभी लोगों ने चलो अच्छा लिखा है, फिर आपने कंक्लूजन भी लिखा है, ठीक है, बढ़िया। तो ट्राई ये करना सभी लोग इंट्रोडक्शन पार्ट अच्छे से लिखें। आज की इस वीडियो में इतना ही। ethics case study ऐसी है कि यार जितने आप क्वेश्चन फेस करोगे उतना अच्छा आप लिख पाओगे।